प्रागराज में आयुजित हुए एक ओरिंटेंशन कारकम में हार्ट के डॉक्टरों ने शिर्कत किया और ओरिंटेंशन कारकम में शामिल हुए कॉलियो जिस्ट डॉक्टर एके सिर्वास्तों ने युवाउं से विशेस अपील किया दरसल डॉक्टर एके सिर्वास्तों ने बल रहे हार्ट अटेक के खत्रों को लेकर अगाह किया साथी खान पान और फिटनेस को लेकर जागरूख होने को कहा परिवेश में हिदे रोग एक बहुत बड़ी समस्या हो गई है और ये काफी मात्रा में लोगों को हार्ट रोग हो रहा है और उसका मेन कारण यही है कि सूगर का होना सूगर बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और एकसरसाइज ना करना खान पीन में परहेज ना करना इस सब कारण जो है सिडेंटरी लाइफ है लोग टहलते गूंगते नहीं है फैट के जो है भोजन करते हैं तो यह सारे चीजे में क इस बहुत ज़्यादा है और मेरे ख्याल से इसके लिए लोगों को अपनी दिंचरिया रेगुलेट करनी चाहिए और नियमित व्यायाम करना चाहिए खान पीन में परहेज होना चाहिए तनाव के लिए तो मैं तो यह कहूंगा कि होता है एक समाज के तरफ से तनाव आता है तो जो हमारे सोच के लिए तनाव होता है वो तो हमारे अधिकार है कि हम उसे ठीक कर लें लेकिन जो समाज के द्वारा तनाव आता है उसको हम कैसे विवेक पूर्ण उसके निवारन करें उसे हमें सोचना पड़ता है अगर वो सदेनली बंद हो गई अबरफ ग्लोजर इसको बोलते हैं तो हाट की मसिल में आक्सिजन नहोंने से उनमें चेंजे जाने लगते हैं और वो दर्द होता है उस दर्द को कहते हैं अंगाइना जो है लैटिन वर्ड है इसका मतलब है क्राइंग आफ डाइंग मसिल मला मसिल को अक्सिजन नहीं मिल रहा है वो मर रही है और उससे होगा तो उसका बेस्ट इलाज यह है कि आप जो है ऐसे हास्पिटल में जाएं जहां पे आपका वो आर्टरी को जो है एंजिग्राफिक करकी आ खुलने का समय अगर 6-8 घंटे के अंदर खुल जाता है तो हार्ट मसिल का डेमेज जो है काफी हद तक जो है वो बन रुक जाता है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हां बेल आइ स्टार, ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं हमारे आइडी है अट तरेट टेज्वेंडी डियो स्लाश